आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, हमें जो क्वेश्चन पूछा गया कुछ इस प्रकार से। क्वेश्चन क्या बोला देखिए कि the configuration of C two epimers in D glucose. हमें बताना है कि डी glucose में हमारा सी टू का सी टू यानी कि कार्बन सेकंड कार्बन वाले का epimers का कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, या क्या वो आर होगा या फिर वो एस होगा, ठीक है। तो पहले देखिए कि epimers अगर आपको दिया गया है कहीं वर्ड, तो इसका मतलब क्या होता है हम थोड़ा वो देख लें। हमारा epimers क्या होता है, हमारा बेसिकली आपका क्या होता है, इज ए डायस्टेरियोमर का फॉर्म होता है, ठीक है। डाई स्टेरियो डायस्टेरियोमर का क्या होता है, फॉर्म होता है, जिसमें क्या होगा आपका कि अगर सपोज दो epimer है, उसके अपोजिट कॉन्फ़िगरेशन है, दो epimer होंगे, उसमें क्या होंगे कि दो epimer होंगे ना, उसमें किसी एक कार्बन का जो कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, सेम होगा, एक कार्बन का जो कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है, तो सॉरी अपोजिट होगा, एक कार्बन कॉन्फ़िगरेशन सेम नहीं होगा, एक कार्बन का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या होगा, अपोजिट होगा और बाकी के सेम होने हो जाएंगे। लेकिन हमें अगर दो पेयर है, अगर ये टू पेयर में हमें अगर इसको बताना है तो, लेकिन सिंगल पेयर में तो आपको यहाँ पे बत, आपको मतलब आर एस कॉन्फ़िगरेशन बतानी है, ठीक है। तो चलिए हम glucose का स्ट्रक्चर बनाते हैं। glucose में स्ट्रक्चर क्या था आपका, सी एच ओ, ठीक। देन हमारा क्या है, यहाँ से आप एक लंबा लाइन खींचो, फिर हमारा क्या हो जाएगा, सी एच टू ओ, तो क्या बन गया हमारे यहाँ से देखिए, ये हमारा होगा वन टू थ्री फोर, और ये क्या होगा O H H O H O H, इधर में क्या आ जाएगा अपना H O H H H, ठीक है। तो आपको मतलब यहाँ पे जितने भी कार्बन है आपको ये देखिए वन फर्स्ट कार्बन है, ये कार्बन कौन सा है आपका टू, ये है आपका थ्री फोर फाइव सिक्स, आपको सिक्स कार्बन का आपको कॉन्फ़िगरेशन निकालनी है, ठीक। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है हमारा कि आपको पता है कि जब ग्लिसरल्डिहाइड के स्ट्रक्चर में कि अगर OH आपका राइट हैंड साइड में होता है तो हमारा क्या आता है वो कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, आर एस कॉन्फ़िगरेशन निकालेंगे, जिसमें क्या होगा हमारा कि आपका जो प्रायोरिटी रूल पता होनी चाहिए कि जिसका ज़्यादा एटॉमिक नंबर होगा कि उसके हम उसे हम प्रायोरिटी फर्स्ट देंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन का पहले हो जाएगा यहाँ पे, देन किसका आएगा, देखो यहाँ पे सी एच ओ है, फिर यहाँ पे इतनी बड़ी ग्रुप है तो इसमें कितना आ जाएगा, नेक्स्ट प्रायोरिटी जो होगा आपका इसका आ जाएगा, इस ग्रुप इस वाले कार्बन का आ जाएगा तो टू, देन आपको प्रायोरिटी इसका आ जाएगा थ्री। तो अगर आप यहाँ से घुमाओ तो क्या आ जाएगा, देखो ये आपका क्या हो रहा है, क्लॉकवाइज हो रहा है, है ना, ये आपका क्लॉकवाइज हो रहा है, लेकिन लोएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप किस साइड है आपका, वो तो डाउनवर्ड होना चाहिए, बट आपका है आपका हॉरिजॉन्टली। तो इसका मतलब क्या होगा, जो हमारा जो कॉन्फ़िगरेशन आएगा आर, उसको हम किसमें कन्वर्ट कर देंगे, स्विच कर देंगे एस में, ठीक है। तो ये हमारा रूल होता है निकालने का, ठीक। तो ये हमें यहाँ से पता चल गया। अब देखो नेक्स्ट, यानी कि इस टू वाले कार्बन पे हमारा क्या आ गया, एस आ गया। नेक्स्ट वाले कार्बन पे देखो, इसमें भी क्या होगा, इसका होगा वन, ठीक है। अब ऊपर वाले या नीचे वाले, ऑफ कोर्स नीचे वाले, ये क्या हो गया आपका टू, ठीक है। फिर आपका क्या होगा ऊपर वाला थ्री। तो अब यहाँ से जाओगे तो क्या आ जाएगा आपका, देखो ठीक से, तो अब यहाँ से जाओगे तो आपका क्या आ जाएगा, कुछ देखिए इसको वन हो गया, देन यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे हमने थोड़ी गलती कर दी है शायद, यहाँ पे ऐसे नहीं होगा, तो इसको मिटा के अच्छे से बनाते हैं स्ट्रक्चर को अपना, ठीक है। फिर से इसको हटाते हैं और यहाँ से अच्छे से बना के, टू एस का तो समझ गए होंगे आप लोग, उम्मीद है। अब चलिए आगे देखते हैं। तो ये हमारा कुछ ये स्ट्रक्चर हो गया, तो इसमें क्या था, वन टू थ्री फोर, है कि नहीं, और ये हमारा थोड़ा नीचे लगा देते हैं इसको, ठीक है। तो ये हमारे नीचे आ गया। अच्छा अब देखिए हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, C H O, okay, C H two O H, और यहाँ पे क्या था स्ट्रक्चर में, O H H O H then O H, इधर में क्या आ जाएगा हमारा H O H then H और ये एच, ओके। तो ये हमारा पहला क्या आया था आपका, एस में आया था, जो हमने देख लिया था। तो ये हमारा क्या आ गया था, एस आया था। तो यहाँ पे हम एस लिख देते हैं, सेकंड कार्बन। थर्ड कार्बन देखिए आप क्या करोगे, थर्ड में क्या ओ एच में तो, तो फर्स्ट प्रायोरिटी इसको ही मिलेगा, है ना। देन आपका क्या हो जाएगा, ये ओ एच हो गया, फिर सेकंड प्रायोरिटी किसको दोगे, ऊपर वाले को या नीचे वाले को, सेकंड किसको दोगे आप, सबसे थोड़ा ऊपर वाले को दोगे नीचे वाले को दोगे, तो आप कोर्स ऊपर वाले को दोगे, है कि नहीं। तो सेकंड ऊपर वाले को, थर्ड इस बार नीचे वाले को आ जाएगा। तो अब देखो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, अगर आप ऐसे जाते हो तो हमारा फिर से क्या आ गया, क्लॉकवाइज आ गया। लेकिन यहाँ पे लोएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप क्या है, आपको नीचे होना चाहिए, तो हमारा क्लॉकवाइज होने से आर होगा। लेकिन यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे तो क्लॉक ये लोएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप जो है हमारा एच, वो तो डाउन डाउन साइड में नहीं है, क्या है वो, वो आपका हॉरिजॉन्टली है। इसका मतलब जो हमारा आर आया था वो किसमें स्विच हो जाएगा अगेन, वो एस में स्विच हो जाएगा, ठीक। अब देखो यहाँ से नेक्स्ट वाले में देखो, तो ये हमारा क्या आ गया, ये इसको हटाते हैं यहाँ से, ठीक है। तो हम बस ये लिख लेते हैं कि ये आपको समझाने के लिए लिखा था। अब यहाँ पे देखो ये एस बना था, ये हमारा क्या बन गया, अभी एस बन गया। नेक्स्ट में देखो ये वन है ना, फिर किसका प्रायोरिटी दोगे अब बताओ। ये देखो ऊपर वाले ग्रुप में ज़्यादा प्रायोरिटी आएगा, देखो कितने है कार्बन ज़्यादा है वहाँ पे, यहाँ पे कम है थोड़े बहुत। तो ये अब ये हो गया वन, देन आपका टू, फिर नीचे वाला, सॉरी कलर अलग हो गया, चलिए टू, देन इस कार्बन का नीचे वाला आ जाएगा थ्री। तो आपका ये कौन सा चला गया, देखो ये आपका एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है डायरेक्शन में, ये एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो हमारा एस आना चाहिए, लेकिन हमारा क्या है अगेन आपका जो फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप है, लोएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप, क्योंकि इसके एटॉमिक नंबर और एटॉमिक नंबर बहुत कम होते हैं, तो इसलिए फोर्थ प्रायोरिटी। तो इसके आपका क्या हो जाएगा, देखो यहाँ से आपका लोएस्ट प्रायोरिटी ग्रुप का हमेशा क्या होता है रूल के अकॉर्डिंग कि हमारा ये आपका वर्टिकल होना चाहिए, लेकिन ये है हॉरिजॉन्टली, तो हमारा अगर एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है तो हमारा क्या होना चाहिए एस, बट ये क्या है आपका हॉरिजॉन्टली है, तो ये हमारे किसमें स्विच हो जाएगा, ये हमारा आर में स्विच हो जाएगा, ठीक है। तो देखो फिर यहाँ से हटाते हैं इसको, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ से हटाने के बाद ये हमारा हो जाएगा आपका आर कॉन्फ़िगरेशन। नेक्स्ट में भी आपका वही हो जाएगा, देखिए ये हो जाएगा वन प्रायोरिटी में, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा थ्री। अगेन आपका क्या आ रहा है एंटी क्लॉकवाइज, बट यहाँ पे हमारा जो फोर्थ जो प्रायोरिटी ग्रुप है वो कहाँ है आपका हॉरिजॉन्टली है, उसको होना चाहिए वर्टिकली, तो इसका मतलब क्या एस की जगह यहाँ पे क्या आ जाएगा आर, तो हमारा two S three, three S, sorry two S, हाँ थ्री एस, देन हम क्या लिख सकते हैं फोर आर और फाइव आर, ये हमारा इसका पूरा कॉन्फ़िगरेशन आया, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू जो है two S three S four R and five R. तो मेरे सारी यहाँ तक आपको प्रायोरिटी रूल पता होनी चाहिए इसके लिए, तो आप इजीली कर पाते, वो हार्ड टफ नहीं होता, ठीक है। तो मुझे सारी मैकेनिज्म आपको यहाँ से अच्छे समझ में आई होगी, प्रोसेस वगैरह अच्छे से। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।